के वाज़े टकाने दकाना थे रखारां। कि अधिते हैं ज़री तेटा। भी खालटी ताज पाश पास पार थेस सब्सक्राइब पर दाखाई तो द्रेटां। द्रेटा और धाश पारें जाथा। बनने शरद करी गणपती हैं के व्यास हैं के तो मेरे समझे न लखवान, समझे भी न लखवान, तो आपनी पसे गणपती है लगणवना पती, इवा गणपती छे तिया ले, अब यह समझी गया, अपने न समझे वो प्रहत्म करवा छता समझी ने लखनारा बहुँ उचा छे, भाई बंदरायू बचलाजानी, समझी ने लखनारा पहे किना एक छे तो भाई बंदरायू बचलाजानी नो विशेश है, साहित्यनी सामाजीक निस्बत साहित्यनी समाज साथे निस्बत न होए तो कोनी साथे होए, पड़ ये केवी ने केटली निस्बत, कह रही थे, एनी वाद, वजन्दार शब्दों मा अपनने करशे, भाई मुदरायू बचलाजानी बचलाजानी मैं एलाम मुगी देखा हूँ आपकान लेके लेका कर एक लेका लाजाए, निस्बत निस्द न च्तिर शबत आपकान आपकान झाता लेकान I believe that the first room is a bedroom to sleep and mat I believe that the first room is a bedroom to sleep and mat The third is the drawing room where you have social intercourse with the society The fourth room is that where two people meet mentally, emotionally, spiritually and creatively The fourth room is usually missing even in the large mansions A home with 18 rooms may not have this fourth room Amrita Pritam I feel the fourth room atyare aiyyaan haajar chha और एकाल रात्ति पुज्य बायश्रीनी निश्रामा Sामाजिक निस्वत सिवये तो बीजी कही वादथाती जिन थी मारू काम तो सहलू छे के मारे इने साहित्य साथे जोड़ी आप पानू छे एमाई सहलू करियू छे सत्रात धक्षे कानके इने घणी बदी वाद साहित्य निकरी आपी छे गईकाले जे वाद एक कल्लाकना राष्ट्र चिंतनमा थाई ए वाद जे व्याख्यान थी मने ने तमने जानवा मड़ी ए जवाद ने कोई साहित्यकार पोतानी रिते मुखे तो ए त्राण मिनिट मा खेवाई स्वतंत्रता दे वर्दान एटलू राष्ट्रवाद स्वतंत्रता दे वर्दान एटलू नहीन संकल्प हजो कदी मन हैयूं कदी नहजो हताश ने उर्द्व ज्वालय अमसर्व कर्म रहो सदा प्रज्वली ना अधो मुख वानी न निश्कारण हो कथोर रुंधाय दुष्टी नहीं मोह धुम्म से ने आखमान अमी ना सुकाय न भोमका गाय वसुकी शी हजो वानिज्यमा वास वसंत लक्ष्मी तेना निमंत्रे निज नाश स्वार्थती स्त्रियो वटावे निज स्त्रित्व ना कदी बने युवानो न अकाल वृद्ध विलाय ना शैश्यवना शुची स्मितो दुरा वहे जे जनतानी अग्रिणो ने पंगते हो सौथी अच्छेल्ला ने पंगते हो सौथी अच्छेल्ला ने ब्राम्मनों सौम्य विचार रको ते सत्ता तना रे न पुरोहितो बने अने थैने कवी मागू एटलू ना तुम अमारा कवी वृद्धने कदी जुलंत तारे करपिंजराना बनाव जे पोपत चाटू बोलता स्वतंत्रता देवरदान एटलू उग्णिस्तों ने बावन मां उमाशंकर भाईये गई काले स्वामिश्री सुब्रमन्यम जी एक कल्लाकमा बात करी एक त्रण मिनिट मां लखी जे हुएँ मानू छू के साहित्यनी निस्बत के निस्बतनू साहित्य आब एनी वच्चे दैकाल ने आज जोला खाई रही छे पुर्वभुमी का जे अधनिया दिनकर भाईये आँख तो बंध होई छे मोडू पन बंध होई छे लगबग लगबग कान खुला होई छे अने खुला हो एकले कशुक संभडातू हशे एवँ आपने मानी ने शरू करी शक्किया कि आपने माना हत्मा आविये के मा समी कोई दायरना हत्मा आविये त्यारे जो आँख खुले रढया पच्छी तो दुरुष्चनी शरू आथ थाई पची कदाच एवु बने के प्रयत्न पुर्वक ना आजुबाजोना प्रयासोती काली घेली बोली नी शरूआथ थाई एले आपड़ू कठन खुले औने पची संसार इच्छे के तमें आम लखो औने तेम लखो औने अमें इच्छी ये तेव लखो त्यारे खरेखर लिखनी शरूआथ थाई आ चार पगत्यां मा जे पेलना कान मा पड़िऊं पची जे आँखती जोवाणूं पची जे बोली शकायूं अने पची लखायूं आ चार पगत्यां जेने बराबर पाक्का करीने जे काई सर्जिऊं तेने साहित्य के वामा कोई वांदो न थी आवों मारू तार पम्या चे एवों जरूरी न थी के बनेला लोखोट साहित्य सर्जे अन्धे कोंटरी बनेला ओ साहित्यमा कुच्सित भाव वदू उमेरवामा मास्टर बनता जाई चे आपणे आपणा शास्त्रना पात्रों ने पन आपणी कल्पना मा विहरता करीने मुकवा लाग्या चिये जेती करीने कदाज 50-60 वर्षों पची मूर शास्त्र भुला शे अने मारी कल्पनानू शास्त्र पात्र छे ए ए सम्मई मा स्विकार आशे ए उपन कदाज बने एटला माटे निस्पत नी जो वाद करवी होई तो एक साहित्य माटे साधीने सिद्धी वाते एके बिडायेली कड़ी माथी पुष्पक खिले तेनू विग्णान शक्या छे पन तमे नजर मांडी ने बेठा रहो तो कली माती कई पुष्प प्रगट्यू ए तमे नवपामी सको एक खरेकर जीवन चे आ नवपामवानी पॉड माती जे काई निस्पन न थयू एसा हित्य गणावू जो इए मारे बहु वात तात्विक नथी करवी काण के मारे साधार वात करवामा वदू रसपर्शन। केवू छे एटलूं के हकिकतनी अंदर भागवत जहां आपने बेठा चीये जनु स्थानक गणी शकाये अने आपड़ा सुधी भागवत ने बहुज सरर डिते शिरानी जें गड़े उतारनार हुज जे भाईश्री नी उपस्तिती छे त्यारे या संस्क्रूतनू मधूर काविया छे वन आकर्शक छे अगरू छे थोडू भाशा तो बहुज अगरी छे पन माधूर्य मां तेनी बराबरी करी शके एवू कोई न थे बधी जनताना पाई ने धोई शक्नारो वाग विसरगज भगवानने प्रियत थाई छे एवुए माएक वाक्य छे सवाग विसरगो जनताध विपलवह आयमनो सामन्य सार छे एज सर्वत्म काविय छे के जे भगवानने प्रियत थाई छे पन भगवानने प्रियत कोई थाई छे तो बधी जनताना पाई ने धोई शक्नारो वाग विसरगज प्रियत थाई छे एनोर तेवो छे के आ सर्वत्तम काविये होई तो एज साहित्य केवड़ावाने लायक छे आब वो तात्विक चर्चा उपर आपड़े जहिए छे शब्द ये परमेश्वन ये एक इवी शक्ती छे तमें विचार करोगा आपने बेली वक्त जे बोलया हशू ने ए जो भाग्य बड़े आपना माबापना कानमा हजी गुंजतू हसे अत्वा कालकर में आपने माबाप साथे नथी रहा हवे तो आपना संतानों जे बेल्लो शब्द बोलया हशे ने ए जो क्या कानमा गुंजतू हसे तो गम्मे तेतला कान बहरा था तो पन अंदर थी ए शब्द आजे पन आपने हल्बलावी शक्तू हसे आज शब्द परमेश्वनिये गेवी शक्ती छे के जे मानसमाज प्रगठ थाई छे आज शक्ती बीजा कोई पासे न थी आटली स्पष्ट वानी कोई बीजा प्राणी पासे उपलब्द न थी तो जे अटलू बदू स्पष्ट दीते आपने मल्यु छे वानी मनुष्यने बगवान नी सौथी मोटी देन होए तो तेनो दुरूप्योग करवो ए हकिकत मा दिन करवाई पापकृत्य गणावू जोई है एतला माटे विनोबाजी बहु सुंदर वाद करे छे आपकू आ सदीना आ समयना जो कोई मनिश्री कई शकाए तो एवा विनोबाजी के साहित्यकारोए जरिक मोण न अभ्यास करवो अने संयम पूर्वक योगनो अभ्यासमन करवो संयम पूर्वक छे एले योग एले टी वी मां सामे कोई ने जोईने आपने जये आसना उन्धर चत्ता चकेड़ा मरवा मंडिये चिये ने यह ने संयम पूर्वक योग नो अब्यास करवों साथे लखूँ ओचूँ बोलवू ओचूँ पन मनन अनुब वधरे करवों त्यार पची सहज भावे जे व्यक्त थतू होए तेने थवा देवूं ए जे व्यक्त थशे ते पावन अने उज्ज्वलवानी जहशे अजकाल सवर पड़ेने फेस्बुक उपर त्यां सुधी किटलिक पोस्ट आपने न पोस्ट करिये त्यां सुधी घणा लोकोंने कायम चुर्णनी जरूर पड़ती हुए यह होई चे पन हकिकत्चू छे 14-25 एनी मेले जे गिताबोध छे परिप्रश्णे न यह उशक्द पयोग के वो परिप्रश्ण तो परिप्रश्ण नो आपनी पास एक सुन्दर जवाब छे प्रश्ण थवाज होई जरूब ट्यारे टों मारी कौमेंट से में कोई नीम नी कौमेंट पनू öव थवालन चे त्यारे प्रश्ण सुधी तो किया थी पहुच आई एल्य जो प्रस्णु थाइं तो जे म्हहुल सर्जाएं एगी आपकुणु जीवन थाहें किया जीवन मा प्रस्णु होएं दुनिया जीसे कहते हैं जादु का किलोना है मिल जए मिट्टी है 3eeeet mee खो जा Euos scand Ac तो खो जाये वो सोना क्यों है दिनकर भाय का उबेज प्रश्णों थाया चे हूं कौन चून आबदू शूंच ए प्रश्णों मा थी जीवन मा थी जे का इप्रश्णों आव्या एनों उकेल शोदुआ माटे जे का इं रचाय के सर जाय तेने हूं साहित्य गणू चूं हवे यहां बराबर याद राखे मित्रों भारतिय शास्त्रों पोतानी चिंतन और दर्शन नी अक्की जे धारा चे एमा ठिक ठिक साहित्य रचिव त्रण बाबतों माटे तत्व मिमान सा ग्णान मिमान सा अने मुल्य मिमान सा आ त्रण मुद्धामा वे चू होई तो बहु टूक माने जड़क्तियू वर्णन करू पेल्लू चे मनुष्य जिवननी श्रेय साधक्ता अपने जन्म्या रोजबरोदनू रली लिदू कमाई लिदू पन श्रेय साधक्ता शों कोई एक श्रेय तो साधीने जवू चे जिव जन्न मुख्य बे पासा शास्त्रोय वर्णव्या एक प्रवुरुत्ति अने एक निवुरुत्ति जिवन भर प्रवुरुत्ति अने संध्याकाले निवुरुत्ति प्रवुरुत्ति नोर ते ओ फर्ता फर्ता कशाक्ति नी गती ते प्रवुरुत्ति revolving towards something प्रवुरुती तो नियुरुते शूँ फरता फरता कशाक्थी दूरनी गती ये नियुरुती revolving towards ये प्रवुरुती and revolving away ये नियुरुती आबेने जो तमे पामीशको क्रम शह अने न मुल्यों नो स्विकार करी शको तो श्रेय साधगता तरफ जह इशको जाओ के नहीं एउंके जरूरी नहीं बिजो मुद्धो मनुष्याने वैश्विक सत एक रूप छे मनुष्य विश्वचे इतनानो अंस छे अने ते संपूर्णा छे व्यक्ति अने समश्टी परस पर भिन्न नती बन्ने आत्मचिंतन नाज रूप छे आ अभेदनी दिवाल जेटली जड़पती आपने पार्खी लईए एतलु जिवन मां प्रेम अने प्रेम होए अने त्रीजो मुदो मानव मुल्य अने आध्यात्मिक मुल्यना समन्वै द्वारा आत्मिक विकास करो थोड़िक अगरी वाद छे पड़ू टूकमा एने स्पष्ट करी दो आध्यात्मिक मुल्य जेनी घणी बजी वाद दिनकर भाय करी एक शब्दमा जो समझवू होए हूनो लोब ते अध्यात्मिक मुल्य मानव मुल्य शूं तूनो स्विकार ते मानव मुल्य अलबद दे अगरी वाद छे हूनो लोब करो और पछी तूनो स्विकार करो हूम आनुचू का त्रोण सत्य एह हकिकत मा अपना शास्त्रो द्वारा आवेला साहित्यनी पहली फल्षूती छे अपना बहुच उच्चा जीवन माटेनू साहित्यनी निस्वत को ये धरावी ने आपने काई आपी हूँ होई तो आतेली फल्षूती छे साहित्यकार नी वाणी सचोट क्या रहे बने आपने केटलाक लक्षोणों नी एटले चर्चा करवी छे के ज़े शब्दों ना ढगलाने आपने साहित्यन न केवूं होई तो कोने केवूं एपनाई थी नक्की करीने ज़े उपडशे एटलिस्ट काल्थी तो ये लखान ओचू थवा लक्षे साहित्यकार नी वाणी सचोट क्या रहे बने जे नम सत्य होई जे मौन होई जे शांत होई एनी वाणी अमोग होई सत्यने पकड़गू छे कि ना सत्यने मारी मचोडी ने केवूं छे सत्यथीज काम सर्तू होई तो असत्य वच्चे नथी लईयावूं अवे एक बहुँ सुन्दर मजानी वाद चाली छे कि मारे केवूं नथी पण एम करीने आपने नह केवानू बद्धूज केवाटे वाहलाची कदाच हूँ खोटो हूँ के एम करीने बद्धीज खोटी वातो ठलवी देवामा अपनी मास्टरी छे साहित्य करना लक्षनों सुन्द एनाम अलिप्तता जोईये और अनासक्ती जोईये तो यथार्थ-चित्र यह आलेखी शक्षे नहीं अने परिणा में एमना द्वारा जे आले खाशे ते साहित्य कहवाशे नहीं। सुरुष्टियने संसार्ती अलिप्त रेवनी शक्ती जेनामा हशे तेने ज उत्तम साहित्यकार केवामा आवशे आवो ठराव अपने संस्कृत्य चिंतने अंते करी शक्किये करवो होई तो। पन याद राखूंगा अलिप्त तानो अर्थ विमुक्ता न थी। अवे हुंक्याई जतो न थी। हवे हुंक्याई भाग लेतो न थी। एम कईने अलिप्त देखावा मानो मानस वारमवार पोताने कौन आमंत्रणा पेचे नी प्रतिक्षा करतो होई छे। एना माटे आ सदियार हो छे। के अलिप्त तान ए विमुक्ता न थी। निर्विकार खरा पन साथो साथ विश्वा भी मुख होवा जोई ये। निर्लिप्त खरा पन साथो साथ संसारा भी मुख पन होवा जोई। संसार असार छे ए आपणा लोकों ने लागू पढ़ती वस्तू न थी जो लागू पढ़ती हो ये तो साड़ा बारवागे कोई ये बोजन खंड मा जवू ने आपणा माते तो संसार कंसार छे अने कंसार मा थी जे मने स्वाजिष्ट प्राप्त था ये मा थी निप जे ये मारू साहित्य अंदर गड़पन उमेरा से नहीं तो लिखिनी मा के जीबू पर गड़पन आउशे क्या थे साहित्य कारने उत्तम उदारण हिंदी मा आप मुँए तो तुलसिदास छी मराठी मा आप मुँए तो ग्रान देव बहुन आनो होतों ने डोंगरे बापा ने जयरे कथा सामें बेसीने सांबल तो त्यारे हमने एक वकट ज्यानेश्वरी न उल्लेक करे लो और ये वांची उल्यूँ त्यारे मने बहुँज आश्चरी है तू के संसार नू अटलू आबे हूब चित्रन कोई एक व्यक्तिक केवीरते खरीशक है आउट्नम साहित्य के जे त्यारेत हमारी समझ विक्सिज न होई अने समझ विक्सि गई चे वो कोई भाव ना आवे होई त्यारे तमने काई कि समझाई जाए एक खरेकर तमरू पोँचेलू साहित्य गणा है जीव जगत जीवनने समझ वानी अने सम्रुद्ध करवानी मथामन अनेक ख्षेत्रों एक खरी छे पड़ेमा बेक ख्षेत हमेरे पड़ारों मत्obile miss careete साहित्यकार नो केव chunky registered master है huhajee साहित्यकार ब़ने उने कि लित्मस पेपर टेस्ट ना थी ईनो कोई letmos paper टेस्त ना थी एवु मने लागे चे अंदर कॉंटरी चे शिक्षक नथी पोँची शक्यो तिया साहित्यकार पोँची चे ज्यान पोँचे रवीत्यां कवी एवात गणा वर्षों पे लांके वाणी पण आपनों लोक साहित्या है आपनों दलीच साहित्या आण अभन लोको सुधी पोँचियो चे यहनोर थे वो चे कि ए पन वर्ग खंड न गणो तो कहीं वानदो नहीं पन लोक खंड नों एशिक्षक चे कि सिक्षनने साहित्य बंचे कि याम जो तो परसपराव लंबीऽे पंचे फाईद मेनोय शेया कि बंचे जीव लंबीफे लिभू शेया वैँ गया रानवलापने सिला फोट पीडियत नेन शाहु चिंडेगुडब्ध को स्रिक्षण साते प्रयोजन उसाहित्य साते दर्षण स्रिक्षण सुपते साना स्रों युय कर स्कूर AIि amis मतश्य पेसिंस्क्षं साथ च्छंते साहित्य साहित्य साथ कर सर्षन। पर लांबु नो खेचु ओई ने पूरा चित्त थी यहां आउतिकाल सवार सांजना पपोर्ना साड़ा बार सुधी बेशो तो चोकस्त अमरू ए रेड्न नाव सुधर्य खरआओ शाहित्य बन्नेनु माइग्यम सब्द चया सिक्षण नो शब्द आँओ सास्त्र मा यो घृत्यों अजीवत्यों इडरा बिंस्वत ौवी जोई त्रीजु तर्क अने चोथू बुद्धी साहित्यनु पेलु पगत्यु पन्षब्द बीजु विचार त्रीजु समवेधना अने चोथू रुदय तमें भणों जो भणों तो खरे खर तो ए तमने तर्क अने बुद्धी तरप दोरी जाए पने यहां गईकाले राजेश्व्यास मिस्कीने ओ फ्रीजवालो एव कहूं और आपनी तरसने बराबर जगाडी आपी ए सिद्धु रुदय और समवेधना सुधिस परशी गए समाजने मुल्यों नी चिंता न होए तेने साहित्य सर्जन करूं नई कदाच थई जाए तो इने साहित्य केवूं नई कदाच के तो आपने समझेने ना समूझ हूँ नई कदाच जोवा जाए तो कोई ने फोरवर्ड करूं नई आप वधू पाप कृत्य ना भागमा आवे छे उमाशनकर भाई ये भागेश भाई सरस्वात करी छे कि शब्द तो नौरात्रिनो गर्भोज है आपने कहिए ने शब्दार चे जोती प्रकाश हो का जल गुल्जारनो एक सुंदर मजाने पिशले संच है कि जब कोई सामन्य मानव अपनी वेदना समवेदना को कह नहीं सकता तो वह रोने लगता है नाचने लगता है उनको देखकर जो रुजुरदे कुछ लिखता है वो सहित्य बन जाता है पेलो एक अंध गुरुदेवना दर्शन आजयो तो खाली रड़ेओ और रड़ेया पछीनी जेवा तती ये डायरी माथी मड़ी तो लखानी किसी का आपकी और भाव से देखना एक कविता है और किसी का आपके बारे में सोचना एक उपन्यास है कोई तो हमारी सामे से जोवे ने तो ये समझवा जेवु छे का त्यारे अस्तित्वे ने आदेश करयो छे किसी का आपकी और भाव से देखना एक कविता है किसी का आपके बारे में सोचना एक उपन्यास है जहां समवेदना होई त्यां प्रती भाव होई त्यां प्रती पोशन होई फिट बेक हैं सब्दवा पर ये चे फिट बेक हैं प्रती पोशन एनी अपक्षा रहे हवे आपरो रोल शूं समवेदनाने क्या सुधिली जावाने निस्बतने केम ज़वाने ये आपरो रोल पर बहुँ सपस्ट छे नानाबाई भट्टे साहित्याने निस्बत विशणी वाद करी है सामबलवा जवी चे हैं अपना बालकों ने साहित्यानो परसपर संबन ठाइ एकलूँज करीने सिख्षक के खसी जवूँ अने साहित्यनी बालकना मानस पर असर जम्मावा देवे शब्दोना वाक्योना अर्थोना नकामा चूथना न चूथतां साहित्यना कारना अवाजने विद्यार्थिना रुदेमा पेशवा देवो अने आबदू करता करता बालकोंने साहित्यनी स्रुष्टी मां भमताने कलोलता करता शिखमूं आटलू जो आपने करी शक्ये तो आजे आपनामा साहित्य तरब जे अरूची देखाई छे ते आपो आप तड़ी जशे जे बोलूमू ते स्पष्टज बोलूमू अदूरू वाक्य बोलूमूज नई तेम स्विकारूँ पर नई लखाणमा जोड़नीने वाक्य सुद्धी बोलूमामा विचार स्पष्टता ने उच्चार सुद्धीनों बराबर आग्र राखो तमारी आसपास जे कोई छे ने एवी टेव पाड़ो के ए नवलु साहित्य स्विकारीच न शके स्वामी आनेंद नो धरती नी आरती अमृतलाल वेगर नो स्मुतियो नो शांती निकेतन अनकुंश्यसली डोक्यूमेंटेड छे ना थे पन पछी ये आपना सिक्षन मा आदया अने खरेकर सामाजिक निस्बत शूं ए जो मारी एकज आपने कोई सुचन करूँ तो धरती नी आरती उपाड़ो अने वहां चो अने एको एक पात्रों नी केवी निस्बत छे एनो जवा साहित्यनी समझनी, साहित्यना निर्माननी, साहित्यना सर्जनी, साहित्यना प्रचार्नी, साहित्यना प्रसार्नी, साहित्यना विवेचनी, साहित्यना संशोधनी, साहित्यना मुल्यांकनी, साहित्यना परीमार्जनी, साहित्यना परिशिलनी, के साहित्यमाटे ना प्रती प मोटो फाइदो एच है कि क्यांक ने क्यां एनी सामाजिक निस्बत देखाया वगर रहती ना थी हूं अपनी साथे बीजी कोई वात शेर करूए पहला बे सुन्दर मजानी रतना कांके हूं महारा समय पासे पूंची रहे वचू एले बे सुन्दर मजानी कृतियो अपनी समक्ष रजू करी ने हूं मारी वातनों समापन करीश आनंद नी एक क्षण आवोज ना आनाथी वधारे आकड़ो उनालो हतो बागमा हीजका पर मारी साथे नानकडी अधी वर्ष्नी छोक्री बेठी ती श्वास्वस्वास चेटलाज नियमित अने साजिक प्रस्णों नी फूल जड़िये वर्षावती हती अने हूं वच्चे वच्चे मने सुझेवा जवाब आपती हती ओचिंतु एने दोड़ादर करवानू मन्थयो ने मने थोड़ी विश्रान्ती मली पण जराकवारमा जे पाच्ची आवी ने मने पूछवा लागी आशू छे जाम्बू नुजाड फरी पाच्च्चों ने हिचका पर आसन जमायून जाड सामे मीट मांडी ने विजो प्रस्ण पूछो जाम्बू क्या और त्यारे जाम्बू नती हूग या तो पची ये ज जाम्बू नुजाड कें छे प्रस्ण बराबर तो जैने जाम्बू नती हूग या तेनेне स्री तया जाम्बू नुजाड के उजव ये संसार मं रही रही ने कुंठिथे गईली बुद्धी ने जेम तेम सराने चड़ावीने मेया प्रस्ण नों सामनों करे और थोड़ी मै बराबर एतलू कईने संतोस्ती माथू अलावियू अने कालई पांख मा लिल्ली छाट वाला पतंग आविशे ना प्रस्णु अने सरू करी दिधा एनि नानी बेन केटली अग्नानी शेने गईकाले एने केटलू तोफान करेलू एनि सविस्दर माहित यहने आपी गंगाना आलादक नीर्मा डूपकी मारी ने निकलता जेवी साता वड़े एवी एने साते ना संवाद माथी मने साता वड़े वाचित अने रमतनु असुभग मिश्रण मने अनाया से यहनी उमर तरफ खेची जतू होतू अने वर्षो नो भार पवन ने लेर्खियों साथे वही जतू होतू एवाम माउठू थायू असे यह ताप थी अकलायली धरती ने पटा हुआ थोड़ोग वर्षाद आवयों ने ठंडा वाईरा फुकावा लागया मारी साथी दारे तेनो वाग प्रवा अटकावी ने मन उच्सा पूर्वक कयू चाल जाम्बू खाईए क्यां से जाम्बू में हवे ने प्रशन करयो कें तो कयू तो गवर्षाद पढ़ शेले जाम्बू उख से यह नि निर्दोष नजर्मा अपार विश्वास चलकातो होतू मारी आटली कफोडी हालत भाग्येज थाया से यह नि साथीनी मैत्रीनु सुख जोकमा यह सहन था यह नोतू अन्य आटलोग जरिक अम्थो वर्षाद पढ़नावे जाम्बू न उगे अन्य उगे तो यह मोटा थाई पाकीने टपा टप जमिन पर न गरे यह वात यह समझावी पन बहु मुश्केल अती बहु व्याकुल भावे इश्वनी प्राथना करीने में तेने धिरे धिरे समझावानों प्रहतना आदर्यों यह स्थीर नजरे मारी सामें जोई रही मने बहु चिंता थाती हती कि एक हवे कदी मारो औने बिजा कोई मोटे रानों विश्वास नहीं करे आखरे बोलवानों पूरू करीने हुँ एना जवाबनी राज होई रही रही थी मोखिक परिक्षानों परिणाम जानवा माटे पन हुँ कदी अटलो उच्वाट अनू बहुती नो थी एने गंबीर भावे रुक्ष सामे वर्साथ सामे औने मारी सामे वाराफरती जोया करिऊ औने पच्छी इटलू नानू बालकच करी शके वो मनोहर समीच साथे करिऊ कई नहीं जांबू न थी ना बन उस वर्साथ तो छे चाल वर्साथ मां कुदी लईए सित्तेर वलोटी गया पच्छी वर्साथ मां कुद्मू ठीक न थी ए भुली जैने पन मेनो हाथ लंबावेलो पकड़यो औने नानो कुदको मारतां कयो थेंक यू मुदिता वर्ता जगतमा जेने पिश्म कई सकाएवा दिरूबेन पटेल निया वर्ता आनन्दनी एक्षान तमेचु अमा प्रकृती चे अमा परियावरान चे बाल सहज वाचसल्य चे कुतुहल चे विस्मई चे अक्लामण चे कदाच नवे नव रस आवी जाए एवी सुन्दर मजानी एमा बात चे हुँ मानू चूँ के आँ अपड़ी सामाजिक निस्वत चे कदाच आजे आपने अहीं थी चूटा पड़ी ने जही ए त्यारे एवो कोई ने प्रश्न थाए के मारे भाथु मां सामबढ़ू होए के बांधिने जवू होए के सामाजिक निस्वत माटे ना कोई पुस्तको कोई कृतियो तरफ जवानी इच्छा थाए तो के भी रिते जवाई हूँ एनो जवाब लईने आदेो चूँ ए जवाब एकला माटे है क्या वा निस्मत ना गईकल ना हुदारों तो आपनी पासे गणा च्या कोणे किदू गरीब चीये कोणे किदू राक कां भूली जाम मनरे मोळा अपना चुदा आंक थोड़ाक नथी सिक्का पास थोड़ीक नती नोट एमा ते शू बगड़ी गयू एमा ते शी खोट नोट बंदी था एमा एकला बदा सू गब्राई जवानी जरूर उपर वाड़ी बेंक बेठी चे आपनी मालम माल आजनू खानू आज आपे नेकालनी वातो का शोना नीतो सांकडी गली हेतू गणतू इत दोडिया माते दोडता एमा जीवता जूने प्रेत मानवी भाड़ी अम्थू अम्थू आपनू फोरे वाल नोट ने सिकका नाखने नदी मा दुडिये मारक चाल साही मकरंद नी आ रचना ये सहज जीवन नी निस्बती तरफ लई जाए कदाच सास्त्रों ने उपनिशोद नी निस्बत तरफ जवू होई तो श्री भानदेव जी ने वाँचवा पड़े समाज नी निस्बत तरफ जवू होई तो मुर्शंकर भाईये जन अनुवाद करेओ ते ला मिजरेबला दुखियारा वाँचवू पड़े कुद्रत नी निस्बत नी वाद जानवी ने समझवी होई तो दुरू बतना अकुपार तरफ जवू पड़े प्रेमी नी निस्बत केवी होई आजना यूवाणोंने पण टच करी जाए एवी तो विनेश अंतानी ना प्रियजन ने वाँचवू पड़े तमारे रावणने जानवो जरूरी छे गईकाले वाद थाईती है यह रावणने जानवो जरूरी छे तो तमारे हरिन दिनकरभाई जोश्री नू अयोध्यानों रावणने लंकानो राम भुल्याव अगर वाचवू पड़े रावणने निश्वत आती साहें, रावणने निश्वत आतकी संस्था विश्यवाच्वू हो मुह तो दर्शक दादाना सद्वी संग तरभ जवू पड़े परंपरा न निस्बत विश्य माँचू होई तो फरी एकवार धुरू भाय नो तत्त्व मसी भराब बरोगाली जवू पड़े भगवत गीता महभारत रामायाने ने गांधी ना भास्यों माँचू होई तो एकमात्र गुणवन्षा तरब जवू पड़े अने सिक्षण नी नित्वत नी वाद करवी होई तो हरेश धोलक्याना अंगत ना पक तरब जवू पड़े मारी निस्बत दिनकरवाई करी रहा चे अने ये साची छे एकले मूँ पूरा अदर साथे मारी वादनो समापन करू मने आवी सुन्दर मजानी वाद आया रजू करवानी जे तक भागेश भाई द्वारा अने भाईश्री द्वारा मली छे एबदल हूँ तेमनो रून स्विकार करू छो में जे वाद करी ते मारा चिंतन नी छे एमा ठगलो पन होए औने ठगला माथी विने लाकेट लाक सुन्दर मजाना बोर पन होए देनार तो दे नयनोज मत्र शूँ देखवूं ते कथवान पात्र थेंक यू बेनी बाच्छ